ओम शांति। तेरह नवंबर। बहुत नशा चढ़ा रहे हैं बाबा। मैं तुम्हारे लिए हथेली पर बहिश्त लेकर आया हूं। तुम्हें अपार खुशी होनी चाहिए। जैसे किसी के माँ बाप विदेश से आए, बच्चे बहुत खुश होते हैं, हमारे माँ बाप हमारे लिए बहुत अच्छी सौगात लेकर आएंगे। मैं तो तुम्हारे लिए स्वर्ग की सौगात लेकर आया हूँ। हथेली पर स्वर्ग लाया हूं। अब स्वर्ग तो दुनिया है, वो हथेली पर कैसे आएगी? ये कहावत है। जैसे हनुमान के लिए कहा गया ना, पर्वत कोई उठा लाया, माना बहुत बड़ा काम कर लिया, उसको कहते हैं पर्वत उठा लेना। बाकी पर्वत को कोई उठाया थोड़ा ही जाता है। तो तुम बच्चों को अथाह खुशी में रहना चाहिए। अथाह खुशी उसे रहेगी जो बेहद का संन्यास लेंगे। वो ये बातें हैं जो सदा सर्विस में तत्पर रहेंगे, दूसरों को ज्ञान देते रहेंगे, रास्ता बताते रहेंगे, तो अथाह खुशी में रहेंगे। बेहद का संन्यास, विकारों से भी संन्यास। और ये पुरानी दुनिया, इसको हम बोल रहे हैं, इसकी तरफ देखते नहीं हैं, इसकी इच्छाएं समाप्त कर दी हैं, ये इस पुरानी दुनिया का संन्यास कहलाता है। तो बाबा कह रहे हैं, मैं तुम्हारे लिए सुखधाम रच रहा हूं। ऐसी दुनिया जिसमें सुख, शांति और अपार धन वैभव है, जहां कोई उपद्रव होता ही नहीं, एक ही धर्म है, खुशियां ही खुशियां हैं। सोने के हीरो के तुम्हारे महल होते हैं, बहुत साहूकार होता है भारत उस समय। विचार करो बच्चे, लक्ष्मी नारायण का राज कितना सुंदर, कितना बड़ा होता है। लोगों ने तो महाभारत में लड़ाई दिखा दी है, कौरव पांडव यादव युद्ध हुआ, श्री कृष्ण को दिखा दिया, उसने हिंसा कराई। मैं हिंसा नहीं करा सकता, मैं तो सुप्रीम सोल हूं, तुम्हें भी डबल अहिंसक बना देता हूं। काम महाशत्रु है, सबसे बड़ी हिंसा तो वो है जो हर व्यक्ति कर रहा है। तुम तो शिव शक्ति सेना हो, गुप्त वॉरियर हो, तुम्हारी कहीं लड़ाई नहीं है, तुम्हारी लड़ाई है माया से। तुम इस पे विजय प्राप्त करते हो और राजाई प्राप्त कर लेते हो। उन्होंने लड़ाई से राजाई प्राप्त नहीं की, राजयोग से राजाई प्राप्त की। भगवान वाच है, मैं तुमको राजयोग सिखाता हूँ, तुम्हें राजाओं का राजा बनाता हूँ। ये श्री कृष्ण ने नहीं कहा। श्री कृष्ण की आत्मा जब चौरासी जन्म लेकर अब यहाँ आ गई है, मैं उसके तन में प्रवेश करके तुम्हें ज्ञान दे रहा हूँ। मैं उसे भी कहता हूँ, तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, तुमने चौरासी जन्म लिए हैं, मैं तुम्हें तुम्हारे सारे जन्मों का राज बताता हूँ। तो ब्रह्मा को भी सब समझ में आ गया है, यही तो वो आत्मा है। तो मैं तुम्हें राजयोग सिखा रहा हूँ राजाई देने के लिए। गुप्त बात है, तुम्हारा राजयोग है अपने को आत्मा समझकर मुझ परमपिता परमात्मा से योग लगाओ, बुद्धि लगाओ। ये बड़ा गुप्त है, लोग तो समझते हैं महाभारत युद्ध तो होने वाला है। उन दिनों तो बहुत चर्चा होती थी थर्ड वर्ल्ड वॉर की, अब तो सामने आ गई है। बॉम्ब्स बन गए हैं, विनाश तो अवश्य होगा, क्योंकि जो भी हथियार बनते हैं वो यूज होते हैं, और बॉम्ब्स का यूज होना माना सर्वनाश। तो मैं गुप्त रूप से तुम्हारी स्वर्ग की राजाई स्थापित कर रहा हूँ, मैं तुम्हें गीता ज्ञान दे रहा हूँ। अब तुम्हें मेरी मत पर चलना है तो तुम अपार खुशी में रहोगे। बच्चे भी कहते हैं बाबा बहुत दिनों के बाद आप आए हो, हम कब से आपको बुलाते थे, हे पतित पावन आओ, हे दुख हर्ता आओ, अब आप आए हो तो हम आपकी ही मत पर चलेंगे। तो बाबा बहुत अच्छी तरह बार बार हमें सिखा रहे हैं। सूर्यवंशियों ने फिर राजाई गंवा दी, कैसे वो नीचे उतरे, किसने उन पे चढ़ाई की? तो बाबा कह रहे चढ़ाई नहीं, रावण ने चढ़ाई कर दी। एक्चुअली रावण इसलिए भारत का सबसे बड़ा दुश्मन है। हर वर्ष रावण को जलाते हैं। रावण राज सारी दुनिया पर हो गया है। रावण माना पांच विकारों का राज, इसने ही सबको दुखी कर दिया है, इससे ही सब नीचे उतर गए हैं। अन्यथा भारत तो बहुत ही महान था, सोने की चिड़िया कहलाता था। इसी भारत में मैं आकर तुम्हें राजयोग सिखाता हूँ, तुम्हें सत्य ज्ञान देता हूँ, तुम्हें पढ़ाता हूँ। तुम स्टूडेंट बन गए हो और अब तुम कर्मातीत होने के लिए राजयोग की साधना कर रहे हो। बाबा कह रहे हैं उधर लड़ाई आदि का कितना हंगामा है, एक दूसरे को धमकी दे रहे हैं, बॉम्ब्स बना दिए। इधर तुम डीप साइलेंस में बैठे हो। तुम साइलेंस के बल से, राजयोग के बल से राजाई को प्राप्त कर लेते हो। मैं तुम्हें ये गुह्य ज्ञान दे रहा हूं, तुम रावण पर कैसे विजय प्राप्त करो। अब तुम्हें मेरी मत पर चलकर सोल कॉन्शियस होना है, आत्माभिमानी बनना है।
तो नंबरवार बच्चों को नशा और खुशी रहती है। जो जितना अच्छी तरह पढ़ते हैं उनको उतनी ही ज्यादा खुशी रहती है, नशा रहता है। लौकिक पढ़ाई में भी यही होता है। अब तुम्हें श्रेष्ठ नशा रहना चाहिए, उमंग रहनी चाहिए कि हम राजयोग के द्वारा विश्व की राजाई अवश्य प्राप्त करेंगे, जहां हमें सब कुछ प्राप्त होगा, लंबा काल सब कुछ प्राप्त रहेगा, क्योंकि तुम अब क्रिएटर, डायरेक्टर, मुख्य एक्टर्स सृष्टि के आदि मध्य अंत को पूरी तरह जान गए हैं। वो तो सत्य तो यही है कि सत भारत में ही सतयुग में स्वर्ग था और भारत में ही कलयुग में नरक है, इसलिए लोगों ने कह दिया नरक स्वर्ग यहीं होता है, यही माना भारत में ही होता है, संसार में ही होता है, पर दोनों का पीरियड अलग-अलग है। वरदान है मर जीवे जन्म की स्मृति द्वारा कर्म बंधन को समाप्त करने वाले परोपकारी भाव सभी संबंधों में रहते हैं, लौकिक अलौकिक। कईयों को ये संबंध बंधन लगते हैं, फ्री नहीं है कुछ भी कार्य करने के लिए। लेकिन तुम ऐसा समझो, ये जो संबंध हमें मिले हैं ये सेवा के लिए मिले हैं, हमें इनका उपकार करना है, इन सब का कल्याण करना है। तो तुम्हारी दृष्टि, भावनाएं यानी वृत्ति अगर श्रेष्ठ होगी तो तुम्हारे ये संबंध तुम्हें बंधन प्रतीत नहीं होंगे। इसको ही कहा जाता है मर जीवा जन्म। स्लोगन है, समय या परिस्थिति के कारण वैराग आ गया तो वो भी हद का वैराग है। तुम्हें बेहद का वैरागी बनना है, यानी सदा वैराग की स्थिति में रहना है। तो आज सारा दिन हम इस खुशी और नशे में रहेंगे कि भगवान हमारे लिए स्वर्ग हथेली पर लाया है, सौगात लाया है, हम उसके बच्चे बने हैं और वो स्वर्ग रच रहा है, तो हमें ही वो स्वर्ग की राजाई देगा। और ब्रह्मा बाबा की तरह भविष्य के नशे में बार-बार आएंगे। मैं ये देह छोड़कर ऐसा श्रेष्ठ देवता बनूंगा। हर घंटे में एक बार अपने स्वरूप को सामने लाना, तो भविष्य के संस्कार वर्तमान जीवन में समाते रहेंगे। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.